असलाम वालेकुम कैसे है आप लोग सो उम्मीद करती हूँ आप लोग सो खेरियत से होंगे अलहम्दोलिल्ला हम लोग भी सो अच्छे हैं और यह मैं शुरू करती हूँ मेरा व्लॉक मदर्स्टे स्पेशल यह देखिए मदर्स्टे पे हम मंगा लिये थे खाना मंदी बहुत टेस्टी थी बहुत यम थी और यह हमारी बेटियों की फर्माइश पर मगाई थी मैं मदर्स्टे बनाने के लिए कोई खास दिन या मा बच्चों का ऐसा कुछ खास दिन ने रहता बस देखे आप ना एक खुबसरत बांड रहता मा और बेटियों का माशाला लहम्दोलिल्ल मैं इतनी प्राउट फील होता है मैं को कई बार के अल्ला ताला इतने च्छी बेटियों से नवाजे हैं मेरे मेरे शोहर को और इतना ख्याल करने वाले हैं वो लोग पस लोग एक टाइम देखते हैं कि ऐसा कुछ मुमेंट हो के मैं हम अपने पेरेंट्स को खुश करें अप में सब हैं लेगिन फिर भी रिलीजियसली फालो करते हैं लोग रिलीजियसली मतलब देखते हैं मतलब वहां नमाजी पर इजगार है माशाला से अल्ला से डनने वाले हैं मेरे बेटियां बाबाब की इज़त करने वालों में से अलहमदोलिल्ला अनके खिसमत बहुत पने मेरे बेटियां कभी जिन्दगी में अल्ला ताला मेरे तीनों बच्चें किसी पर डिपेंड ना करा है किसी के मोहताजी ही नहीं दे बस एक भी बहुत मज़े का था बच्चे लाये थे हमारे सुब के अपनी पनी तरफ से गिफ्ट्स था ये बड़ी बेटी लाये हैं देखें मेरे लिए और माशाला बहुत प्यारा गिफ्ट था नाकुबसूरत था बहुत उठा के समाल के रखी हूँ ये है उनके तरफ से अपने प्यारे फूल हमारी बड़ी बेटी लाये हैं हमारे लिए माशाला से और चोटी बेटी की तरफ से ताज है मेरे लिए and I'm honored ये हमारी को ताज मना की पिना है ये मंजली बेटी लाए है केक और ड्रेस लाए है समझी हमारी चुटी बेटी और मंजली बेटी की दरफ से ड्रेस है पाकस्तानी सूट है बहुत प्यारा है प्योर कॉटन है जो में पसंद है मेरी मन पसंद लाए है और ऐसा नहीं कि मैं खास कुछ ऐसा गिफ्ट की उमीद थी वो जोलों की महबत दिखरी थी इसमें जो ना कुलूस दिख़ा था बहुत अच्छा दिखा मैं खोल के बता रही हूं शयाद मैं को इसा दिखा कि इसमें कुछ मिस हो गया है दिखाने में तो और अलहमदोल्ला अल और लाइक करी जादा से जादा थांक यू सो मच पो वाचिंग मैं चानल